हलो स्टूडेंट्स, प्रिफेस वीडियो में आपने सर्च इंजिन ऑप्टिमाजेशन से रिलेटेट कुछ इंपोर्टन चीजों के बारे में जाना था, इस वीडियो में भी हम सर्च इंजिन से रिलेटेट और ज्यादा इंपोर्टन चीजों के बारे में जानेंगे अगर आप HTML की कोडिंग करते हो, तो आपको Meta Tag के बारे में information होगा, Meta काफी important Tag है और search engine के respect में इसका काफी value होता है, इसके बारे में आपको पूरी information होनी चाहिए कि Meta Tag में क्या लिखने से कौन सा task perform होता है, Meta Tag का काम क्या है इसको जानिए, Meta Tag माध्यम है, जिससे आप website के content का information सर्वर को देते हो, क्योंकि जब तक आपके content का information सर्वर को नहीं होगा, तब तक कोई भी search engine जैसे की Google, Yahoo या Bing, आपके content को read नहीं कर पाएगा, और आपके website का content Google search में नहीं आएगा, सबसे पहला, अगर Meta में आप care set attribute लगा कर, utf8 define करते हो, तो इसका मतलब, आपने अपने page में coding करने के लिए, a to z में से letters का इस्तमाल किया है, 029 numbers का इस्तमाल किया है, और बहुत शारे चिन्हों का इस्तमाल किया है, तो जब भी किसी language में coding करते हैं, ये तीनों चीज compulsory होता है use करना, तो ये तीनों चीज आपके webpage में use हुआ है, ये information server को देने के लिए, Meta में care set attribute का value, utf-8 define करते हैं, अब अगला है Meta में name equals keyword, इसका मतलब क्या हुआ, मैं चाहता हूँ ये word write करने पे, Google search में मेरा website आए, तो ये तभी होगा जब Meta में content attribute का value, मैं ये word लिखूंगा, उसी परकार से, जितने भी word पे, आप चाहते हो आपका website search हो Google में, उन सभी words के बारे में, आप कॉमा देखर यहां write कर दोगे, अब आता है Meta name description, इसके content attribute में, आप जो भी लिखो के, वो आपके website के नाम के नीचे डिस्पले होका, जैसे, मैंने search कर लिया web institute, और मैंने interface किया यहां देखिए, web institute.com के नीचे, मैंने institute के बारे में लिखा गया है, तो यहां पे तबी institute का, या आपके product या आपके website का, सारा information आएगा, जब आप content में write करोगे, अगर आप content में write कर दोगे, online institution of software engineering, तो आपका website का नाम सोज होते ही, यहां पे आएगा, online institution of software engineering, इसके content में आप जिसका नाम define करोगे, माना जाएगा web server की तरफ से, कि इस website में जो भी content है, उसको इस इनसान ने, या इस company ने लिखा है, अगला है metaname copyright, यहां भी आप अपने company या website का नाम लिखिए, इसका मतलब यह हुआ, आपके website का content पे, सिर्फ आपका अधिकार होगा, अगर उस content को कोई copy करता है, तो आप उस पे claim कर सकते हो, अब अगला है owner, website company का owner जो भी है, आप उनका नाम content में define कीजिए, और metaname URL, यह काफी important होता है, इसी से Google पता करेगा, कि आप ही के website से content copy किया गया है, या चोड़ी किया गया है, तो जबी भी आप website के content को security देना चाहे, यह charge ही जरूर define करे, अब अगला है metaname viewport content worth equals device-worth initial scale 1.0, जैसे यहाँ देखिए, desktop पे website खुला हुआ है, mobile पे जाते ही, automatic इसका आकार आरेंज हो जाएगा, तो यह तभी हो शकता है, जब आप metaname viewport और content में worth equals device-worth initial scale 1.0 define किये होंगे, यह सारी चीजे आपको वीडियो के comment box में मिल जाएंगी, आप उहाँ से copy paste करके अपने website में यूज कर सकते हो, करेंटली आप हमारे website पे विजिट करें, ताकि हमारे online courses के बारे में आपको information हो शके, वैब institute के वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद,